So yes, welcome to Job Updates by Shrenik Jain YouTube channel. Haryana power utilities HPU company की तरफ से रिक्रूटमेंट निकल करके आ रही है फॉर 2022। वैसे कोई एक कंपनी नहीं है, इसके अंदर चार कंपनी है, HVPN, HPGCL, DHBVN and UHBVN। और ऐसे हरियाणा को देख करके ये मत सोच लेना कि हरियाणा डोमिसाइल नेसेसरी है, बिल्कुल नहीं। ऑल इंडिया अप्लाई कर सकते हैं, सारे स्टेट वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, फ्रेशर्स एलिजिबल है, परमानेंट सरकारी नौकरी आपकी रहने वाली है। लेवल 9 का आपको पे स्केल मिलने वाला है, यानी ग्रॉस CTC आपकी 97,551 रुपीज़ पर मंथ की बन जाती है। इन टोटल 143 वैकेंसी निकाली गई है, जहां पर असिस्टेंट इंजीनियर की पोजीशन है, जो सबसे बढ़िया पोजीशन है। लेवल 9 का पे स्केल है, डोमिसाइल नहीं है, इससे इससे बढ़िया और क्या चाहिए जी। बट देखो यार, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पहले ही बता देता हूँ ताकि आपका समय वेस्ट ना हो। सबसे पहले सबसे important B B tech in specific branches he apply कर सकते हैं, जैसे इलेक्ट्रिकल या मैकेनिकल या सिविल या electronics and electrical. Second point, GATE 2022 score के बेसिस पर सिलेक्शन होने वाला है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो, फिट होते हो ये क्राइटेरियाज में, तो पूरा वीडियो देखना, नहीं तो यहाँ पर वीडियो को छोड़ सकते हो। और अगर वीडियो को छोड़ रहे हो, ज़रूर से इस वीडियो को लाइक कर देना ताकि उन स्टूडेंट्स तक पहुँच सके जो इंटरेस्टेड है और एलिजिबल भी है। तो चलिए यार अब डिटेल में बात करते हैं। तो सबसे पहले ये रहा ऑफिशियल पीडीएफ, आप देख सकते हो ट्वेंटी दिसंबर को ये पीडीएफ पब्लिश किया गया था। और यहाँ पर असिस्टेंट इंजीनियर की वैकेंसी तीन ब्रांचों के लिए निकाली गई है इन हरियाणा पावर यूटिलिटीज़। मैंने कहा था कि एक ये टाइटल है, इसके अंदर चार कंपनी है। जैसे यहाँ पर अगर आपको फुल फॉर्म जानना है तो HVPNL का मतलब है हरियाणा विद्युत प्रसारण निगम लिमिटेड, फिर HPGCL का मतलब है Haryana power generation corporation limited, UHBVNL का मतलब है उत्तर हरियाणा बिजली वितरण निगम लिमिटेड, और फाइनली DHBVNL का मतलब है दक्षिण हरियाणा बिजली वितरण निगम लिमिटेड। ठीक, चलिए अब आगे लेकर चलता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो डिटेल वैकेंसी के बारे में चर्चा की गई है। Assistant engineer electrical discipline 88 vacancy, B B tech in electrical या इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग होना चाहिए। अगर M E M M tech है, मास्टर्स है, तब भी चल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। बट अगर आप जनरल कैटेगरी में हो तो 60% एग्रीगेट होना चाहिए। अगर आप स्पेशल कैटेगरी में हो जैसे एससी तो 55% मार्क्स भी चल जाएगा। बट ये जो स्पेशल कैटेगरीज है उसके, उसको अवेल करने के लिए हरियाणा डोमिसाइल नेसेसरी है। बट सर मैं तो महाराष्ट्र से हूँ और मैं एस सी एस टी हूँ, तो आपको जनरल से फाइट करना है। समझ में आ रही है बात? तो अगर आप स्पेशल कैटेगरीज फ्रॉम हरियाणा हो, हरियाणा डोमिसाइल है, तब अवेल कर सकते हो रिजर्वेशन। बट अगर आप special categories from other states हो तो आपको जनरल से फाइट करना है। इलेक्ट्रिकल का गेट का पेपर कोड होना चाहिए, only 2022 GATE score allowed, उसके पहले का अलाउड नहीं है। लेवल 9 का पे स्केल होगा। अरे बट सर हमको समझ नहीं आया ये पे स्केल, जो 53,100 रुपीज़ आप यहाँ पर देख रहे हो, that is basic pay. Basic pay के ऊपर फिर आपको डी ए, एच आर ए, बाकी अलाउंसेस सब मिल जाते हैं। ग्रॉस CTC आपकी 97,551 रुपीज़ पर मंथ बन जाती है। ठीक, चलिए आगे लेकर चलता हूँ। अब बात करते हैं कि और क्या चीज़ नेसेसरी है। यहाँ पर आप देख सकते हो मस्ट have passed Hindi या Sanskrit up to the schooling level या हाई स्कूल में आपके पास वो सर्टिफिकेट होना चाहिए। चलिए इसके आगे मैकेनिकल के लिए 41 vacancy, B B tech mechanical masters भी चल जाएगा, मैकेनिकल का paper code, same pay scale, आपके पास ये सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। सिविल वालों के लिए 14 vacancy, B B tech M M tech civil, civil का पेपर कोड। तो बहुत ही सिंपल सा यहाँ पर है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। इसके अलावा अगर जॉब लोकेशन की बात करें तो एच पी यूज़ के जो यूनिट है हरियाणा में, ऑल ओवर हरियाणा, वहाँ पर तो आपको भेजा जाएगा, बट अगर उसके बाहर भी कोई ऑफिसेस है तो ऑल ओवर इंडिया में जहीं पर है तो शायद वहाँ पर भी आपको भेजा जा सकता है। उसके बाद में वहाँ पर डिस्कशन किया गया है। नेक्स्ट अगर बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो एज लिमिट जो मुझे बहुत ही प्यारी लगती है, कोई दिक्कत नहीं, ट्वेंटी से लेकर के फोर्टी टू सारे बच्चे यहाँ पर एलिजिबल है। हाँ, बट अगर रिजर्वेशन चाहिए तो फिर हरियाणा डोमिसाइल आपको यहाँ पर होना चाहिए, तब एज रिलैक्सेशन आपको मिल जाएगा। उसके बारे में यहाँ पर डिटेल में चर्चा की गई है। इसके अलावा फाइनल ईयर वाले बच्चे अक्सर पूछते रहते हैं सर हमारे लिए है या नहीं, तो आपके लिए है, but the final year students या सेमेस्टर में जो है having essential qualification as on 23rd January 2023 will only be eligible to be appointed as AE in the respective positions, electrical, mechanical या civil। ठीक, चलिए तो यहाँ पर अब सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात कर लेते हैं जो थोड़ा सा यूनिक रहता है। एच पी यूज़ का कोई इंटरव्यू नहीं, कोई ग्रुप डिस्कशन नहीं, सीधा का सीधा प्योर मेरिट बेसिस। गेट का जो है मार्क्स वो 80 मार्क्स 80% रखा जाएगा और socio economics criteria and experience को 20 मार्क्स दिया गया है। वो कैसे क्या बटा गया है तो यहाँ पर आप देख सकते हो, इस प्रकार से ये मार्क्स बटे गए हैं। ठीक है, पीडीएफ की लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, आप आराम से एक एक करके डिटेल में पढ़ सकते हो। मेरा काम है आप तक इंपॉर्टेंट डेटा पहुंचाना, हाईलाइट करते हुए, या जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो कोई इंटरव्यू नहीं होने वाला है और ना ही पहले के गेट्स को यहाँ पर चलने वाले हैं। दुखद बात है एप्लीकेशन फीस के बारे में, जो मुझे बहुत दुख हुआ कि यहाँ पर जो मेल कैंडिडेट्स है including the dependent son of ex serviceman of Haryana for male candidates for the other categories, मतलब ऑल ओवर इंडिया, सबको फाइव हंड्रेड रुपीज़ पे करना है। वही अगर आप फीमेल हो ऑल ओवर स्टेट्स तो 125 है, और वही अगर आप male from the Haryana special categories हो यहाँ पर तो 125 रुपीज़। अगर आप पीडब्ल्यूडी हरियाणा कैंडिडेट हो तो आपके लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं। तो मुझे बहुत ज़्यादा लगती है ये एप्लीकेशन फ़ीस, जो ज़रूरत नहीं है। जब अगर आपको यहाँ पर कोई रिटन टेस्ट नहीं लेना है, ना कोई एग्ज़ाम कंडक्ट होने वाला है, तो इतनी एप्लीकेशन फ़ीस लेने की ज़रूरत क्या है। ठीक है, बट क्या ही कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो बाकी चीज़ें कैसे क्या पे करना है उसके बारे में डिस्कस किया गया है। एंड यस, इसके अलावा और कोई डिटेलिंग नहीं है, ना ही कोई स्पेशल बातें हैं, बस आपको इतना याद रखना है ऑनलाइन एप्लीकेशन है जो अभी स्टार्ट नहीं हुआ है, तो सर कब स्टार्ट होगा और कैसे क्या भरना है, कब स्टार्ट होगा? ट्वेंटी थर्ड दिसंबर को। मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर को, तो आप ध्यान से देखना, दो दिन में ये स्टार्ट हो जाएगा। ट्वेंटी थर्ड जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री तक ये कहानी चलेगी। बाकी मुझे लगता है कोई दिक्कत वाली बात नहीं। कैसे क्या भरना है पीडीएफ के अंदर सारी कुछ जानकारी दी रखी है, तो आप पीडीएफ आराम से रेफर कर लेना। पीडीएफ की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye for now, see ya.